हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Dkj Study Help पर। दोस्तों, Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya Sonipat में जो वैकेंसी निकली हुई है नॉन टीचिंग पदों पर, आज हम उनके बारे में बात करेंगे कि किस पोस्ट के लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप खुद कैसे चेक कर सकते हैं कि आपने जिस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किया है उसके लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। तो इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya की साइट को ओपन करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये साइट आपको ओपन करनी है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यूज़ एंड अपडेट का। ये जो ऑप्शन है न्यूज़ एंड अपडेट का, इसमें आपको थोड़ा और नीचे आना है और व्यू ऑल न्यूज़ इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। व्यू ऑल न्यूज़ इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये पेज ओपन होगा। इसमें आपको न्यूज़ पर क्लिक करना है। न्यूज़ पर आपको क्लिक करना है। जब आप न्यूज़ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है नीचे पीडीएफ मिलेंगे आपको, और आपको जो है आपको एक पीडीएफ डाउनलोड करनी है एक फरवरी की। एक फरवरी को इस जॉब का नोटिफिकेशन आया था, वो पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है। तो ये आप देख सकते हो एक फरवरी advertisement of non teaching post, ये पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है। यहाँ पे डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करोगे, इस जॉब की जो नोटिफिकेशन है उसकी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। तो ये पीडीएफ जो है डाउनलोड हो चुकी है। इसमें आपको थोड़ा नीचे आना है और ये आप देख सकते हो जो पॉइंट नंबर सेवन है इसमें लिखा हुआ है criteria weightage for direct recruitment. इसके बारे में जो डिटेल है वो मिलेगी आपको पेज नंबर उनतीस से, यानी कि पेज नंबर उनतीस से स्टार्ट हो जाएगी कि क्या क्राइटेरिया रहेगा किस पोस्ट के लिए। अब हम चलेंगे पेज नंबर उनतीस पर। तो आप देख सकते हो पेज नंबर अट्ठाईस यहाँ पे ख़त्म हो चुका है और इससे जो अगला ही पेज है पेज नंबर उनतीस, उस पेज से डिटेल स्टार्ट हो जाएगी कि किस पोस्ट के लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। तो आप देख सकते हो आपने जिस भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किया है उसके लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। और एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊंगा कि क्लर्क की पोस्ट के लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा क्लर्क की पोस्ट के लिए। ये आप देख सकते हो Criteria weightage for the post of clerk. Clerk की जो पोस्ट है उसमें फेस वन में होगा आपका टाइप टेस्ट और ये है तीस नंबर का। फेस टू में computer appreciation and application test, इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे फेस टू में और ये है आपके बीस नंबर के। फेस थ्री में एप्टीट्यूड टेस्ट, इसमें रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये हैं आपके तीस नंबर के। और उसके बाद है फेस फोर, इसमें जो है एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो आपकी होगी फिजिकली, उसके जो है आपके डॉक्यूमेंट चेक करके उसमें जो आपको दिए जाएंगे बीस नंबर। ठीक है दोस्तों, ये आगे डिटेल में भी दे रखा है, इसमें आगे डिटेल में भी दे रखा है, पूरा डिटेल में भी दे रखा है कि फेस वन में क्या क्या होगा और फेस टू में क्या क्या होगा, पूरा डिटेल में भी इसमें दे रखा है। तो यानी कि ये पीडीएफ आप डाउनलोड करके आराम से चेक कर सकते हैं कि जिस भी पोस्ट के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसके लिए क्या जो है एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। और इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग भी होगी दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हो, for each question for which a wrong answer has been given by the candidate, one fourth of the mark assign to that question point एक सौ पच्चीस will be deducted. यानी कि जो क्वेश्चन कैंडिडेट से गलत होगा उसमें जो है जो उस क्वेश्चन के लिए नंबर है, मान लीजिए उस क्वेश्चन के लिए आधा नंबर है तो उसका चौथा हिस्सा काट लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आप देख सकते हो, जो क्वेश्चन आप सही करोगे उसके लिए है आधा number. For every correct answer candidate will be awarded zero point five marks, यानी कि जो क्वेश्चन आप सही करोगे उसके लिए है आधा नंबर और जो क्वेश्चन आप गलत करोगे उसके लिए आपका आधा नंबर का चौथा हिस्सा काट लिया जाएगा। यानी कि अगर आपके चार क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो आपका आधा नंबर कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो नेगेटिव मार्किंग भी इसमें है दोस्तों। ठीक है, और दोस्तों बाकी जो है जिस भी पोस्ट के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है वो सभी इसमें पोस्ट आपको मिलेंगी कि किस पोस्ट के लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। तो दोस्तों मैंने आपको इसमें जो है मोटा मोटा बता दिया है कि कैसे आपको चेक करना है कि जिस पोस्ट के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसके लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा। तो पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ आपको कैसे डाउनलोड करनी वो मैंने आपको बता ही दिया है। तो पीडीएफ आप डाउनलोड करके आराम से चेक कर सकते हो जिस भी पोस्ट के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसके लिए क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या selection criteria रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।